Hello friends, welcome back to my YouTube channel study art hub. So friends, आज डिस्कस करने वाली हूँ एमसीक्यूज क्वेश्चन 497। मकबूल फिदा हुसैन के चित्र सूर्योदय एवं विश्वामित्र नामक चित्र किस वाद से प्रभावित है? सूर्योदय एवं विश्वामित्र नामक चित्र मकबूल फिदा हुसैन की painting इन्फ्लुएंस्ड रही है अभिव्यंजनावाद एक्सप्रेशनिज्म art मूवमेंट से। मकबूल फिदा हुसैन काफ़ी फेमस artist रहे हैं, पैक ग्रुप के, प्रोग्रेसिव artist ग्रुप के मेंबर रहे थे। इनका जन्म हुआ था 1916, कहीं पर 1915, कहीं पर 1916 दिया होता है, दोनों नोट डाउन कर दे रही हूँ। और 2011 में इनकी मृत्यु हो गई थी। देखिए, 17 सितंबर 1915 में पैदा हुए महाराष्ट्र के सोलापुर के निकट पांडवपुर गांव में, और 2011 में 9 जून 2011 में लंदन में इनकी मृत्यु हो गई थी। इनके फादर इनको इंदौर लेकर चले गए थे। इंदौर में इन्होंने देवी लालकर, देवी लालकर से अपना एजुकेशन लिए थे। देवी लालकर से एजुकेशन लेने के बाद एम एफ हुसैन इनरोल्ड हुए थे sir J J school of art. Maqbool Fida Hussain ने, एम एफ हुसैन ने कौन सी ग्रंथ चित्र श्रृंखलाओं को अभिव्यंजनावाद में चित्रित किया? अभिव्यंजनावाद में इन्होंने चित्रित किया है रामायण और महाभारत को। अब क्या नाम है, M F Husain, sorry M F Husain 1936 ईस्वी में मुंबई में जे जे स्कूल ऑफ आर्ट्स में इनरोल्ड हुए थे। उसके बाद 1936 से लेकर 1937 तक इन्होंने होल्डिंग, होल्डिंग पेंटर करने लगे थे। होल्डिंग पेंटर इन्होंने 1936 से 37 टाइम ड्यूरेशन में किया है। 1941 में इन्होंने फर्नीचर डिज़ाइन भी किया। 1941 में फर्नीचर, फर्नीचर डिज़ाइन किए थे। 1940, इसी टाइम इनकी शादी भी हुई थी 1941। 1946 में इन्होंने वाटर कलर्स में पेंटिंग्स बनाई जो 1947 में एग्जीबिशन में लगाए थे। 1948, 1948 ईस्वी में ये पैक ग्रुप में इनरोल्ड हुए थे, पैक ग्रुप के मेंबर बने थे 1948 में। 1950, 1950 में एम एफ हुसैन, 1950 में इन्होंने जहांगीर art gallery में अपनी फर्स्ट सोलो एग्जीबिशन लगाई थी। 1950 में first solo exhibition Jehangir art gallery में। 1954 में इन्होंने ललित कला एकेडमी, ललित कला एकेडमी के विख्यात कलाकार मनोनीत हुए। फिर 1955 में ललित कला एकेडमी का फर्स्ट इनको अवार्ड मिला था ज़मीन चित्र पर, इनके ज़मीन painting पर इनको अवार्ड मिला है 1955 में फ़र्स्ट अवार्ड ललित, प्रथम पुरस्कार ललित कला एकेडमी के साइड से। 1966 उन्नीस ईस्वी में इनको पद्मश्री अवार्ड मिला, पद्मश्री पद्मश्री अवार्ड मिला था एम एफ़ हुसैन को। 1967 में through the eyes of an artist film का इन्होंने इन्वेंशन किया था एम एफ़ हुसैन ने। इसी फ़िल्म पर 1968 में इनको ये अवार्ड मिला था बर्लिन से गोल्डन बियर स्वर्ण भालू अवार्ड। 1968 में गोल्डन बियर अवार्ड मिला था बर्लिन से। 1967 में इन्होंने जो मूवी बनाई थी through the eyes of an artist, इसी मूवी पर अवार्ड मिला एक साल के बाद। 1971 1971 ईस्वी में महाभारत महाभारत सीरीज़ पर इन्होंने 30 चित्र बनाए थे। महाभारत सीरीज़ पर 30 चित्र बनाए और इनको पद्म विभूषण, पद्मश्री के बारे में डिस्कस हो गया। पद्म भूषण मिला था 1971 में। 1971 में पद्म पद्म भूषण मिला था। पद्म भूषण 1971 में और 1966 में इनको पद्मश्री मिला था। दोनों अवार्ड याद रखिएगा। 1982 में हुसैन ने 12 फ़िल्मों का निर्माण किया। 12 फ़िल्मों का निर्माण किए थे 1982 में। 1986 में इनको राज्यसभा के लिए मनोनीत किया गया। फिर 2004 में सबसे बड़ी प्रदर्शनी पियरे करदा गैलरी पेरिस में आयोजित किए। इसी प्रदर्शनी में इनकी अर्ध श्रृंखला की 125 painting स्वरूप श्री वास्तव ने 100 करोड़ रुपए में खरीद लिया था। यामिनी रॉय ने अनेक दृश्य चित्र बनाए प्रभाववादी शैली में। प्रभाववादी शैली में यामिनी रॉय ने अनेक दृश्य चित्र बनाए और बेसिकली ये फ़ेमस थे टेम्परा टेक्निक के लिए। टेम्परा टेक्निक के लिए यामिनी रॉय फ़ेमस रहे हैं। यामिनी रॉय को पद्म भूषण अवार्ड मिला था 1955 में। पद्म भूषण अवार्ड मिला था, पद्म भूषण। पद्म भूषण अवार्ड कब मिला? तो 1955 में मिला। 1950 ईस्वी में Yamini Roy ACA art gallery ACA art gallery New York में इन्होंने अपनी एग्जीबिशन लगाई थी 1950 में। देखिए डिफरेंस देखिएगा एसीए art gallery न्यूयॉर्क में है और एबीसी art gallery वाराणसी में है। एबी art gallery वाराणसी में है। भारत के प्रथम प्रभाववादी कलाकार का नाम बताओ। भारत के प्रथम प्रभाववादी कलाकार कौन थे? प्रभाववादी कलाकार थे artist N S Bendre. N S Bendre का फुल फॉर्म, इनका पूरा नाम है नारायण नारायण श्रीधर नारायण श्रीधर बेंद्रे। एन एस बेंद्रे का पूरा नाम नारायण श्रीधर बेंद्रे है। इनका जन्म हुआ था 1910 ईस्वी में और इनकी मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। नारायण श्रीधर बेंद्रे बड़ौदा ग्रुप के संस्थापक सदस्य हैं। बड़ौदा ग्रुप की स्थापना हुई थी 1956 ईस्वी में और एन एस बेंद्रे कौन है तो उसके संस्थापक सदस्य हैं, मीन्स फाउंडर है। एन एस बेंद्रे का पूरा नाम है नारायण नारायण श्रीधर बेंद्रे। अभी हमने डिस्कस कर लिया, अब देख लेते हैं नेक्स्ट लाइन। 1910 ईस्वी में ये इंदौर एमपी में पैदा हुए थे। कहाँ पैदा हुए थे? इंदौर, इंदौर एमपी में। इंदौर एमपी में 1910 ईस्वी में पैदा हुए थे। 1933 ईस्वी में 1933, 1933 ईस्वी में इंदौर कला विद्यालय, बाद में मुंबई कला विद्यालय में प्रवेश लिया। और ये टीचर रहे थे महाराजा सयाजी राव विश्वविद्यालय बड़ौदा और ललित कला संकाय के डीन भी रहे थे। बाद में यहाँ से त्यागपत्र देने के बाद ये मुंबई चले गए थे, मुंबई चले गए थे। तो कहाँ कहाँ टीचर रहे हैं ध्यान रखिएगा, एमएस यूनिवर्सिटी में टीचर रहे थे N S Bendre. N S Bendre basically famous रहे हैं स्केचिंग के लिए, स्केचिंग रेखांकन के लिए। इनकी रेखांकन बहुत बेस्ट मानी जाती है, रेखांकन के लिए एन एस बेंद्रे फेमस रहे थे। एन एस बेंद्रे जो पेंटिंग्स बनाते थे वॉश टेक्निक में इन्होंने बनाई है, वॉश टेक्निक में, ग्वाश टेक्निक में, वॉश टेक्निक में, ग्वाश टेक्निक में बनारस, हरिद्वार व कश्मीर के दृश्य चित्र बनाए हैं जो फ्रेंच इम्प्रेशनिज्म से इन्फ्लुएंस थे। 1945 में शांति निकेतन की कला यात्रा इन्होंने की। शांति निकेतन की यात्रा के बाद इनके चित्रों में काफ़ी चेंजेस आ गए, चेंजेस आ गए। इन्होंने टेम्परा में स्केचिंग किया। टेम्परा में स्केचिंग कब करना शुरू किए? 1945 के बाद, जब ये शांति निकेतन विजिट किए थे। And after that they have to paint on tempera technique. So next important task ये है, 1960, 1960 के पश्चात इन्होंने abstract एक्सप्रेशनिज्म को भी कैप्चर किया, उस art मूवमेंट में भी पेंटिंग्स बनाए हैं। 1966, 1966 में इन्होंने बड़ौदा से त्यागपत्र देकर मुंबई में अपनी कार्य रचना करना स्टार्ट कर दिए थे। इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट painting के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। एन एस बेंद्रे की painting है सनफ्लावर, मैसूर, और नीलवर्णीय बालाएं, घुमक्कड़ी, गली का आकर्षण श्रृंगार, गाय और बछड़ा, dancing girl, a fruit seller, a fruit seller most important है, गर्ल विद रेड अम्ब्रेलाज, ज्येष्ठ का दोपहर, दार्जिलिंग के चाय बागान में युवती। इन्होंने कुछ और भी पेंटिंग्स बनाई हैं जैसे प्यास, लकड़ी काटने वाले, बुद्ध पूजा, स्टेशन पर दो यात्री, portrait of a house, portrait of a house इनका फेमस है एन एस बेंद्रे का। प्रार्थना सभा में गांधी जी, उमर खयाम की रुबाइयाँ, इन्होंने उमर खयाम की रुबाइयाँ बनाए हैं और उमर खयाम फेमस रहा है अवनींद्रनाथ टैगोर का, इन्होंने उमर खयाम की रुबाइयाँ। इनको ललित कला से अवार्ड मिला था 1955 में, 1955 में ललित कला एकेडमी अवार्ड मिला। 1984 में इनको मिला पद्मश्री, 1984 में पद्मश्री मिला। 1984 में इनको अविन अवनींद्र और गगनेंद्र अवार्ड भी मिला। 1986 में इनको कालिदास सम्मान मिला। उसके बाद पद्म भूषण से ये नवाजे गए 1992 में। एन एस बेंद्रे की कला पर राजपूत व मुगल शैली का प्रभाव था। बंगाल शैली, चीनी, जापानीज पद्धति का विकास किया बेंद्रे के चित्रों पर पाया गया है। बेंद्रे का जो सनफ्लावर है वो ललित कला एकेडमी की जो बुक है उसके मोनोग्राम पेज पर प्रिंट हुआ है। कौन सी, सपोज एक सेकेंड मैं ड्रॉ कर देती हूँ, काफ़ी टाइम से ड्राइंग देखने से चीज़ें ज़्यादा रिमाइंड रहती हैं और काफ़ी टाइम से लर्न होती हैं। ये ड्राइंग है, मतलब ये बुक है, इसके फ्रंट पेज पर इनका सनफ्लावर, सनफ्लावर बुक इनकी जो painting है ललित कला के मोनोग्राम फ्रंट पेज पर प्रिंट हुई थी। किसकी? एन एस बेंद्रे की। बेंद्रे के चित्र गली का आकर्षण पर राज्यपाल का पुरस्कार मिला था। इनको राज्यपाल का पुरस्कार मिला था गली, गली का आकर्षण चित्र पर, गली का आकर्षण चित्र पर राज्यपाल पुरस्कार मिला था। बेंद्रे के चित्र डांसिंग गर्ल क्रिस्टी के नीलामी घर में, नीलामी में बिकी थी। कौन सी painting? Dancing girl, dancing girl, dancing girl इनकी सेल हुई थी क्रिस्टी के नीलामी में। 1930 से 40 के मध्य बेंद्रे ने किन किन स्थानों पर चित्रित दृश्य चित्रों का प्रयोग किया? बनारस, हरिद्वार, कश्मीर और इंदौर। यहाँ पर कब painting शुरू किए थे? तो क-, ये जो बनाना शुरू किए थे गॉश टेक्निक में बेंद्रे ने स्टार्टिंग के पेंटिंग्स बनारस, हरिद्वार व कश्मीर आदि के दृश्य चित्र, जिस पर फ्रेंच इम्प्रेशनिज्म का इन्फ्लुएंशियल इफेक्ट रहा था इस painting पर। भारत में फाववादी कला की प्रेरणा, फाववादी कला की प्रेरणा सर्वाधिक प्रबल रूप में किसकी कृतियों में दिखाई देता है? फाववादी बेसिकली फेविज्म आर्ट मूवमेंट को बोलते हैं, जिसके फाउंडर थे हेनरी मैटिस। हेनरी मैटिस काफी फेमस रहे हैं, फाउंडर कहे जाते हैं, जन्मदाता फेविज्म आर्ट मूवमेंट को हिंदी में फाववाद कहा जाता है।
फैविज्म स्टार्ट हुआ था फ्रांस में, फ्रांस में इसका स्टार्टिंग हुआ था। फैविज्म फाववाद को जंगलवाद के नाम से भी जाना जाता है। तो जो भारत में प्रबल कुशलता देखने को मिलती है वो शैलोज मुखर्जी की painting में दिखाती देखने को मिलती है। भारत के फाववादी कलाकार शैलोज मुखर्जी को कहा जाता है। अभिव्यंजनावादी प्रवृत्ति किस कलाकार के समय से मूर्तिकला व चित्रकला प्रारंभ हुई? रामकिंकर बैज। भारत में सबसे पहले एक्सप्रेशनिज्म पेंटिंग्स का जो एक्सप्रेशनिज्म आर्ट मूवमेंट का रिफ्लेक्शन दिखाई देता है वो अभिव्यंजनावाद का रामकिंकर बैज की painting में दिखाई देता है। सेकेंडरी रविंद्रनाथ टैगोर की painting में, रविंद्रनाथ टैगोर की painting में अभिव्यंजनावाद का रिफ्लेक्शन दिखाई देता है। सतीश गुजराल की painting में अभिव्यंजनावाद का रिफ्लेक्शन दिखाई देता है और मूर्तिकार सोमनाथ होर के, सोमनाथ होर मूर्तिकार और पेपर पल्प प्रिंट मेकर भी रहे हैं। जैनुल आबदीन, जैनुल आबदीन और K C S Panikkar, K C S Panikkar, F N Souza, इन लोगों की पेंटिंग्स में एक्सप्रेशनिज्म का रिफ्लेक्शन दिखाई देता है। अब मैं थोड़ा राम किंकर बैज के बारे में इंपॉर्टेंट लाइंस एक्सप्लेन करूंगी। राम किंकर बैज का जन्म हुआ था 1910 ईस्वी में जुगीपाड़ा, बांकुरा, पश्चिम बंगाल में और 1980 में इनकी मृत्यु हो गई थी। 1980 में इन्होंने अपनी एजुकेशन कंप्लीट की नंदलाल बोस से शांति निकेतन, शांति निकेतन में, शांति निकेतन में इनके टीचर थे नंदलाल बोस। पूछा जाता है ना रिलेशनशिप स्टूडेंट और टीचर का, तो नंदलाल बोस इनके टीचर थे। नंदलाल बोस के स्टूडेंट विनोद बिहारी मुखर्जी, राम किंकर बैज और सुधीर रंजन खास्तगीर हैं। तीनों याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद इनको अवार्ड मिला था पद्म भूषण। पद्म भूषण 1970 में मिला था राम किंकर बैज को और 1942 में इनकी फर्स्ट एग्जीबिशन न्यू दिल्ली में लगी थी। रविन्द्रनाथ की प्रारंभिक कृतियों में कौन सी प्रवृत्ति दृष्टिगत है? इन्होंने 1928 में सड़सठवें अड़सठवें एज था इनका, सड़सठवें अड़सठवें वर्ष में इन्होंने painting की स्टार्टिंग की। तो इनकी जो प्रारंभिक कृतियां हैं वो किससे मेल खाती हैं? अभिव्यंजनावाद, एक्सप्रेशनिज्म से। एक्सप्रेशनिज्म आर्ट मूवमेंट जर्मन में स्टार्ट हुआ था 1905 से लेकर के 1914 तक चला। उसके टू पार्ट्स थे, डाई ब्रुकले और ब्लू राइडर ग्रुप, दो भाग थे उसके। और अभिव्यंजनावाद के फाउंडर जन्मदाता थे एडवर्ड मुंक, लेकिन ब्लू राइडर ग्रुप के जन्मदाता थे वेस्ली कंडेंस्की और डाई ब्रुके के ग्रुप के फाउंडर थे उनका नाम था, हाँ, डाई ब्रुके के लुडविग किर्शनर थे। तो सारे आर्ट मूवमेंट के फाउंडर का भी नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फाववादी प्रेरणा लेने वाले वह भारतीय कलाकार कौन हैं जिन्होंने सपाट धरातल, लंबी आकृतियां, व्यंजनापूर्ण, इसके आगे का लाइन है रेखांकन एवं रंगों की ताजगी बनाए रखने हु-, रखते हुए नवीन प्रयोग किए हैं। तो इस तरह की पेंटिंग्स देखने को मिल जाएगी आपको शैलोज मुखर्जी में। शैलोज मुखर्जी, शैलोज मुखर्जी भारत के फाववादी कलाकार कहे जाते हैं।